नमस्कार, आज हम इस वीडियो के अंदर बहुत इंटरेस्टिंग जानकारी लेकर आए हैं। टॉपिक है Medical Basic Knowledge, मेडिकल भाषा की सामान्य जानकारी जो सभी व्यक्तियों को पता होना चाहिए। इस वीडियो के अंदर हम कुछ टॉपिक डिस्कस करेंगे जो हमारे डेली लाइफ से जुड़े हुए हैं, और वो टॉपिक है blood pressure, oxygen level, pulse rate, CT score, respiration rate, blood sugar, body mass index, hemoglobin, blood level और blood ph. तो इन टॉपिक का डिस्कस इस वीडियो में हम लोग करेंगे। इस वीडियो के लास्ट तक आप मेरे साथ जुड़े रहिए और इन सब के बारे में हम पता करेंगे कि किसी भी स्वस्थ व्यक्ति के अंदर इन सब की क्या-क्या लिमिट होती है और क्या-क्या लिमिट होना चाहिए। हम सबसे पहले चलते हैं शरीर में ब्लड प्रेशर की तरफ। ब्लड प्रेशर नॉर्मल 120/80, यानी हाईएस्ट ब्लड प्रेशर 120 और लोएस्ट 80 होगा तो वो नॉर्मल ब्लड प्रेशर कहा जाएगा। यदि 130 और 85 पे, यदि हाईएस्ट ब्लड प्रेशर 130 और लोएस्ट 85 पे तो नॉर्मल तो रहेगा पर ये कंट्रोल के अंदर रहता है। यदि हाईएस्ट ब्लड प्रेशर 140 और लोएस्ट, लोएस्ट 90 हो जाता है तो इसे थोड़ा बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर या हाई ब्लड प्रेशर कहा जाता है। और यदि 150 से 95 के बीच में होता है, यानी मैक्सिमम 150 और लोएस्ट 95 होता है, तो इसे वेरी हाई ब्लड प्रेशर कहा जाता है। तो किसी भी स्वस्थ व्यक्ति में उसके शरीर में ब्लड प्रेशर कितना होना चाहिए? 120 हाईएस्ट और 89, 80 जो होता है वो लोएस्ट होना चाहिए। आखिरकार ये ब्लड प्रेशर होता क्या है? तो यदि हम यहाँ पर देखें कि ब्लड प्रेशर क्या होता है, तो हम देखते हैं कि हम, हमारी जो वेंस होती है उस वेंस के अंदर क्या होता है, ब्लड का कंटिन्यूअसली फ्लो होता रहता है। जब इस ब्लड का कंटिन्यूअसली फ्लो होता रहता है तो ये ब्लड क्या करता है कि हमारी वेंस पे लगातार दोनों जो वेंस होती है उस वेंस पे क्या करता है, प्रेशर अप्लाई करता है। तो इस ब्लड के द्वारा जो हमारी वेंस होती है उस वेंस पे जो प्रेशर अप्लाई किया जा रहा है उस प्रेशर अप्लाई को ही क्या कहा जाता है, ब्लड प्रेशर कहा जाता है। आखिरकार ये ब्लड प्रेशर जो होता है, अभी हमने कहा कितना होना चाहिए, तो इसके लिए ऊपरी स्तर को यहाँ पर मेडिकल टर्मिनोलॉजी में सिस्टोलिक कहते हैं और लोएस्ट लेवल को डायस्टोलिक कहा जाता है। तो अपर लेवल को सिस्टोलिक और लोअर लेवल को डायस्टोलिक कहते हैं। तो हाई ब्लड प्रेशर कितना होगा कि जब 150 से अबाउ चला जाएगा तो उसे हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं। और लो ब्लड प्रेशर किसे कहते हैं, जो 100 से नीचे या 90 से नीचे चला जाता है तो उसे लोएस्ट ब्लड प्रेशर कहते हैं। नॉर्मल कंडीशन कितनी होगी, तो नॉर्मल कंडीशन डायस्टोलिक की होती है लगभग 80 से लगाकर सिस्टोलिक की होगी 120 के बीच में यदि होती है तो इसको नॉर्मल ब्लड प्रेशर कहा जाता है।
आगे बात करते हैं ब्लड प्रेशर की ही। लोएस्ट ब्लड प्रेशर के यानी कि लो ब्लड प्रेशर के क्या लक्षण हैं और हाई ब्लड प्रेशर के क्या लक्षण हैं, उसके बारे में बात करते हैं हम। हम यहाँ बात करते हैं सबसे पहले लोएस्ट लो लोएस्ट ब्लड प्रेशर की बात करते हैं। चक्कर आना, सर घूमना, उल्टी जैसा होना, मितली होना या जी मचलना, बेहोशी हो जाना, थकान या शरीर भारी लगना, ध्यान लगाने में परेशानी होना, आंखों के सामने अंधेरा छा जाना, धुंधला दिखाई देना, हाथ पैर ठंडे हो जाना, चेहरा सफ़ेद पड़ना, सांस में दिक्कत होना और खाने में परेशानी होना, ये लो ब्लड प्रेशर के सामान्य लक्षण हैं। इसी तरीके से हाई ब्लड प्रेशर के सामान्य लक्षण क्या हो सकते हैं? तो उच्च रक्तचाप यानी हाई ब्लड प्रेशर आमतौर पर कोई स्पष्ट लक्षण दिखाई नहीं देता है। बहुत से लोगों को यह पता भी नहीं होता है कि उन्हें हाई ब्लड प्रेशर हो गया है। यानी कि हाई ब्लड प्रेशर से गंभीर बीमारियां हो सकती है जिनमें स्ट्रोक और हृदय रोग भी शामिल होते हैं। यह जानने की आवश्यकता है कि क्या आपको हाई ब्लड प्रेशर नहीं उच्च रक्तचाप है, तो एकमात्र तरीका है कि आप अपने रक्तचाप को मापें यानी ब्लड प्रेशर को मेजरमेंट करें। सभी वयस्क वयस्क व्यक्तियों को कम से कम हर पाँच साल में अपना ब्लड प्रेशर चेक कराते रहना चाहिए। अब इसके लक्षण क्या है? हाई ब्लड प्रेशर के लगातार सिर दर्द होना, धुंधली या दोहरी दृष्टि होना, नाक से खून आना, सांस में तकलीफ होना, ऐसे कुछ लक्षण होते हैं। आगे बात करते हैं बॉडी में oxygen level क्या होता है। तो oxygen level को किससे चेक किया जाता है? तो oxygen level को ऑक्सीमीटर से चेक किया जाता है। किससे चेक किया जाता है? ऑक्सीमीटर से चेक करते हैं। नॉर्मल oxygen level कितना होता है? तो 94 होता है। 95 से यदि 100 के बीच में किसी का है तो उसे बेटर oxygen level यानी कि बहुत अच्छा oxygen level माना जाता है। 90 से तिरानवे के बीच में है तो oxygen level थोड़ा सा कम हो जाता है। 80 से 89 के बीच में है तो oxygen level बहुत कम हो गया है, इसका मतलब है कि उस व्यक्ति को हॉस्पिटल में एडमिट करना चाहिए। तो जनरल या सामान्य oxygen level कितना होता है? तो ध्यान रखें 94 होता है। आगे बात करते हैं हम लोग oxygen level के बाद में। नेक्स्ट है pulse rate. अब pulse rate क्या होती है उसकी तरफ हम लोग चलते हैं। तो pulse rate 72 पर मिनट स्टैंडर्ड होती है, यानी कि बहुत अच्छी मानी जाती है। यदि 60 से 80 भी पर मिनट तो उसको मध्यम मानी जाती है और इसमें भी किसी व्यक्ति के बॉडी में कोई भी तकलीफ नहीं होती है। पर यदि 80 से 120 के बीच में है, यानी 80 से 120 के बीच 120 प्रति मिनट है, तो pulse rate बढ़ी हुई मानी जाती है। तो ऐसी कंडीशन में आपको डॉक्टर से सलाह लेना चाहिए। तो ये बात किसकी हुई? pulse rate की। आगे चलते हैं बॉडी टेम्परेचर। हमारे शरीर का तापमान कितना होता है? तो शरीर का सामान्य तापमान 98.6 फ़ारेनहाइट यानी 97 फ़ारेनहाइट और 37 डिग्री होता है।
सामान्य तौर पर 100.4 फ़ारेनहाइट यानी 38 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर का तापमान होने पर व्यक्ति में फीवर यानी बुखार के लक्षण दिखाई देते हैं। हर व्यक्ति के शरीर का तापमान थोड़ा सा डिफरेंट यानी कि भिन्न हो सकता है और यह दिन के समय और शारीरिक गतिविधियों जैसे कारकों पर डिपेंड करता है। तापमान लेने के लिए उपयोग में आने वाली पद्धति और परिणाम भी इसको अफेक्ट करते हैं। तो बॉडी का सामान्य टेम्परेचर कितना होता है? तो 37 डिग्री सेंटीग्रेड या 97 फ़ारेनहाइट। आगे चलते हम एच आर सी टी या चेस्ट या सी टी स्कैन करने की बात कर रहे हैं हम लोग। तो एच आर सी टी 0 से 8 यदि होगी तो हमारे जो लंग्स होते हैं, फेफड़े होते हैं, उनमें माइल्ड इन्फेक्शन होता है, यानी बहुत कम इन्फेक्शन होता है। यदि H R C T score 9 से 18 के बीच में, 9 से 18 के बीच में है तो मॉडरेट इन्फेक्शन है, यानी कि सामान्य इन्फेक्शन से थोड़ा सा इन्फेक्शन बढ़ गया है। और यदि H R C T score 90 से 25 के बीच में तो आपके फेफड़े लगभग वो 90% तक डैमेज हो चुके हैं, यानी लंग्स आपके कितने डैमेज हो गए, 90% तक डैमेज हो जाते हैं। तो H R C T score की तीन लेवल है, 0 से 8, 9 से 18 और 19 से 25 होती हैं। अब चलते हैं हम लंग्स की तरफ। आपको एक डायग्राम दिखाई दे रहा है, इस डायग्राम को यदि हम लोग देखें तो इसमें देखें तो हमारे लंग्स के दो पार्ट होते हैं, एक तो लेफ्ट हैंड वाला होता है और दूसरा राइट हैंड वाला होता है। लेफ्ट हैंड वाले में तीन पार्ट दिखाई दे रहे हैं, सुपीरियर, मिडिल और इंफीरियर। इसी तरीके से राइट हैंड वाले में एक तो सुपीरियर होता है और एक इंफीरियर होता है। तो कुल मिला के जो हमारे लंग्स यानी कि हमारे जो फेफड़े होते हैं वो पांच पार्ट से मिलकर बने होते हैं। लेफ्ट साइड में होते हैं तीन पार्ट और राइट साइड में होते हैं कितने पार्ट, दो पार्ट होते हैं। तो कुल मिलाकर ये कितने पांच पार्ट से मिलकर बना होता है। यदि हम कहें कि इनको हम डिवाइड करें तो सुपीरियर लॉब्स जो है हमने उसको फाइव पॉइंट मान लिया, मिडिल को भी फाइव मान लिया और इन्फीरियर को भी हमने फाइव मान लिया। इसी प्रकार से राइट हैंड साइड में सुपीरियर को भी हमने फाइव मान लिया और इन्फीरियर को भी हमने फाइव मान लिया। तो टोटल जो हमारे लंग्स है, हमारा लंग्स जो है उसके पांच भाग हो गए। उन पांच भागों का टोटल हमारा हो जाता है ट्वेंटी फाइव हो जाता है। अब यदि हम कहें कि पहला जो पार्ट है सुपीरियर पार्ट, उसमें पांच जो भाग है उसमें से यदि हमारे लंग्स में दो पार्ट इन्फेक्ट हो गया, मतलब पांच में से दो भाग जो हो गया वो इन्फेक्शन हो गया, और राइट हैंड साइड में भी यदि दो भाग इन्फेक्शन हो गया तो टोटल हम देखें तो कितना हो गया, टू और टू कितना हो गया, फोर। तो पच्चीस में से चार चला गया, मतलब हम ये कहेंगे कि हमारे फेफड़े यदि हम 25 कहें कि 25 परसेंट है और उसमें से कितना चला गया चार, तो 21 परसेंट हमारे फेफड़े क्या है, अच्छे हैं। मतलब कि चार परसेंट का इसमें क्या हो गया, इसमें इन्फेक्शन हो गया। तो इस तरीके से इन्फेक्शन का पता लगाया जाता है। तो जो हमारे लंग्स होते हैं, फेफड़े होते हैं, उनमें इन्फेक्शन का पता हमारे जो लंग्स के लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड के जो दोनों पार्ट होते हैं, सुपीरियर और इंफीरियर और मिडिल, इन सबसे मिलाकर ये पता किया जाता है कि हमारे लंग्स में किस तरीके से किसी भी वायरस का कितना इन्फेक्शन है, वो इस तरीके से हम पता कर सकते हैं। आगे बात करते हैं हम लोग, अभी जो हम कह रहे थे कि जो लंग्स होते हैं हमारे कितने पार्ट हो गए, तो राइट लंग्स और लेफ्ट लंग्स होता है। तो हमने कहा कि एक तरफ तो हमारे कितने पार्ट हो गए, तीन, और एक तरफ हमारे हो जाते हैं कितने, दो पार्ट हो जाते हैं। आगे बात करते हैं हम रेस्पिरेशन रेट की। रेस्पिरेशन रेट मतलब कि श्वसन दर। अलग अलग व्यक्ति में यानी अलग अलग उम्र में श्वसन दर अलग अलग होती है। एक साल से छोटे व्यक्ति में या बच्चों के अंदर श्वसन दर 30 से 40 के बीच में होती है। एक से दो वर्ष के बच्चों के बीच में 25 से 35 होती है। दो से पाँच वर्ष वाले बच्चों के बीच में 25 से 30 होती है और 5 से 12 वर्ष के बच्चों में 20 से 25 होती है। 12 वर्ष के बाद से लगाकर 60 या 70 या 80 ईयर तक के पर्सन में 12 से लगाकर 20 तक उसकी रेस्पिरेशन रेट यानी कि श्वसन दर होती है। यदि 12 साल से ऊपर वाले व्यक्तियों की श्वसन दर 12 से 20 के बीच में है तो नॉर्मल श्वसन दर है, यानी कि व्यक्ति स्वस्थ है। इससे कम या अधिक होने पर व्यक्ति किसी न किसी बीमारी से ग्रसित है, किसी सांस संबंधित बीमारी से ग्रसित है, तो ऐसी कंडीशन में उसको डॉक्टर के पास जाना चाहिए। तो ये तो बात है हमारी श्वसन दर यानी कि रेस्पिरेशन रेट की। अब बात करते हैं एक और टॉपिक है इसके अंदर, blood sugar. Normal blood sugar क्या होता है, तो इसमें दो तरीके से बात करें। एक तो हम कह रहे हैं फास्टिंग blood sugar और पोस्ट मेल, मतलब खाना खाने के बाद और खाना खाने से पहले। तो पहले बात कर रहा हूँ नॉर्मल खाना खाने से पहले 70 से 100 यदि है, 70 से 100 के बीच में है तो व्यक्ति की नॉर्मल होगी। और 70 से 140 से कब खाना खाने के बाद में, तो वो blood sugar अच्छी मानी जाती है। यदि प्री डायबिटीज़ यानी जिसमें डायबिटीज़ के थोड़े बहुत करेक्टरिस्टिक्स है, हल्के फुल्के लक्षण हैं, तो उसमें क्या होना चाहिए, 101 से 125 के बीच में खाना खाने से पहले, खाना खाने के बाद में 141 से 200 के बीच में है। और डायबिटीज़ जो पेशेंट है उसका blood sugar खाना खाने से पहले 125 और खाना खाने के बाद 200 हो जाता है। तो ये तो blood sugar की बात हुई।
बात करते हैं बॉडी मास इंडेक्स यानी BMI, ये क्या होता है? तो यदि 18.5 से कम है तो अंडरवेट यानी व्यक्ति का वेट कम है। नॉर्मल में 18.5 से 24.5 के बीच में तो स्टैंडर्ड माना जाता है। 25 से 30 के बीच में तो ओवरवेट है, 30 से 35 के बीच में तो थोड़ा और मोटा हो गया, और 35 से ऊपर तो एक्सट्रीमली हो जाता है। तो बॉडी मास इंडेक्स इस तरीके से निकाला जाता है। बात करते हैं लास्ट में normal haemoglobin level, not a last it is a list. Normal haemoglobin level क्या होता है? न्यू बॉर्न बेबी के लिए 17 से 22, चिल्ड्रन के लिए 11 से 13, एडल्ट पर्सन यानी मेल के लिए 14 से 18, एडल्ट फीमेल के लिए 12 से 19 और एलडीआर मेल के लिए 12.4 से 14.9 और एलडीआर फीमेल के लिए 11.7 से 13.8। ये नॉर्मल hemoglobin लेवल होता है। बात करते हैं how much blood is the human body, about 5 litre. कितना होना चाहिए? किसी भी स्वस्थ व्यक्ति में 5 से 6 लीटर रक्त यानी कि ब्लड होना चाहिए। कहा जाता है कि 7% ऑफ योर बॉडी मास, आपके बॉडी मास का 7% क्या होना चाहिए? ब्लड होना चाहिए। 4.5 से 5.6 लीटर के बीच में किस में होता है? एडल्ट वुमेन में होता है। मेन के अंदर होता है लगभग 5 से 6 लीटर और वुमन के अंदर होता है 5.5 से 5 लीटर के बीच में। यदि कोई प्रेग्नेंट वुमन है तो उसमें ब्लड की जो क्वांटिटी है वो लगभग 5 लीटर होना चाहिए, तभी व्यक्ति स्वस्थ होता है। तो आई होप ये जो जानकारी है, ये जो कलेक्शन है बेसिक नॉलेज ऑफ मेडिसिन्स का, मेडिकल्स का, आप लोगों को पसंद आया होगा। यदि आप लोगों को अच्छा लगता है तो इसको सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बात करते ph लेवल ब्लड के। यदि ब्लड के ph लेवल की बात करें तो क्या होना चाहिए? ब्लड का pH लेवल 7.40 होना चाहिए। मतलब 7.35 से 7.45 के बीच में है तो अच्छा ब्लड माना जाता है। यदि उससे कम है और उससे ज़्यादा भी है, यानी कि 7 से कम और 7.70 से ज़्यादा है, तो 7 से कम है तो एसिडिक कंडीशन हो जाएगी, यानी व्यक्ति की डेथ हो सकती है। सेवन, सेवन पॉइंट फोर सेवन जीरो से ज़्यादा है तो अल्कलाइन कंडीशन हो जाएगी, यानी व्यक्ति की फिर भी डेथ हो जाएगी। तो सबसे अच्छा pH क्या माना गया है? तो 7.35 से 7.45 के बीच में माना जाता है और ब्लड का एग्जैक्ट pH लेवल होता है 7.40। ये बात हुई ब्लड के pH लेवल की। तो ये जी कुछ टर्मोलॉजी हमने पढ़ी बेसिक नॉलेज ऑफ मेडिस, मेडिसिनल साइंस। अब आई होप ये जानकारी आपको अच्छी लगी है। Thanks for watching in this video and subscribe this YouTube channel. Thank you.